Hey everyone, welcome to all of you. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे ऑर्बिटल overlap concept के बारे में और टाइप्स ऑफ बॉन्डिंग के बारे में कि किस तरीके से कोवेलेंट बॉन्ड जो हमारे बनते हैं। sigma बॉन्ड और पाई बॉन्ड के बारे में आज की क्लास में हमें कवर अप करना है और हमें ये भी जानना है कि किस तरीके से जो ऑर्बिटल्स होते हैं हमारे वो ओवरलैप करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लोग हम लोग सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जो हमारे बॉन्ड होते हैं कोवेलेंट बॉन्ड वो कितने तरीके के बनते हैं। तो वो बच्चों दो तरीके के होते हैं, एक होता है sigma बॉन्ड और दूसरा होता है पाई बॉन्ड। ठीक है, अब ये sigma बॉन्ड और पाई बॉन्ड मेन बात है कि बनते कब है और हमें पता कैसे चलेगा, तो चलिए हम लोग उसको जान लेते हैं। तो हमारा जो टॉपिक पहला है, सबसे पहले हम लोग sigma बॉन्ड के बारे में जानेंगे और sigma बॉन्ड में हमारे कितने तरीके के कितने तरीके की overlapping होती है उसके बारे में भी देखेंगे। तो sigma बॉन्ड में बच्चों सबसे पहला overlapping जो होगी वो कौन सी होगी, वो एस एस ऑर्बिटल की overlapping होगी। ठीक है, यानी कि दो, देखिए आपके पास एक एस ऑर्बिटल है, हमने पिछली वीडियो में बताया था आपको कि किस तरीके से हमारा जो एस ऑर्बिटल दिखता है, तो स्फेरिकल दिखता है और ये दूसरा एस ऑर्बिटल है। Hybridisation का मतलब ही क्या होता है या overlapping का मतलब क्या है, यहाँ पे overlapping मेन कॉन्सेप्ट है, तो overlapping का मतलब क्या है कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग ओवरलैप करा देते हैं। तो यहाँ पे ये वाला पोर्शन जो है वो अब जॉइंट हो जाएगा। जैसे इमेजिन कीजिए कि आपके पास दो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, दोनों मॉलिक्यूल्स आपस में क्या कर जा रहे हैं, कंबाइन कर जा रहे हैं। तो कंबाइन कर जाएंगे तो कुछ इस तरीके से वो जॉइंट हो जाएंगे यहाँ पे। तो इसको हम लोग बोलेंगे ss overlap बोलेंगे। ठीक है, और इनके बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो कौन सी होगी, sigma बॉन्डिंग होगी। sigma बॉन्ड बनेगा। क्यों बनेगा sigma बॉन्ड? क्योंकि जब भी हेड टू हेड या tail to tail overlapping होती है तो वहाँ पे क्या होता है, sigma बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, अगला है हमारा एस और पी ओवरलैप, यानी कि एक एस ऑर्बिटल हो और एक पी ऑर्बिटल हो। यहाँ पे आपके पास एक एस ऑर्बिटल है, इसी में क्या करता है, एक पी ऑर्बिटल आके overlapping कर जाता है। तो ये भी हमारा कौन सा बॉन्ड बनाएगा, ये भी हमारा बनाएगा sigma बॉन्ड। Got it. इसके बाद हम लोग देखते हैं एक और overlapping इसके अंदर होती है, वो होती है pp overlap. ठीक है, pp overlap में क्या होगा कि यहाँ पे हमारे पास एक पी ऑर्बिटल है, तो यहाँ से एक दूसरा पी ऑर्बिटल इससे ज्वाइंट हो जाएगा, यानी कि ओवरलैप कर जाएगा। तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, sigma बॉन्ड बनेगा, यानी कि हेड टू हेड हो, tail to tail हो, तो इस केस में क्या होगा कि हमारा sigma बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। अब हम लोग देखते हैं कि पाई बॉन्ड किस तरीके से फॉर्म होता है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि sigma बॉन्ड जो होते हैं वो ऑलवेज ग्रेटर होते हैं as compare to pi bond, यानी कि sigma बॉन्ड बहुत ज़्यादा मजबूत होते हैं पाई बॉन्ड के अकॉर्डिंग। पाई बॉन्ड देखना है हम लोगों को।
पाई बॉन्ड के केस में क्या होता है कि वो एक्सियली ओवरलैप करेंगे और एक्सियली ओवरलैप करने के चक्कर में क्या होता है, उनका जो पोर्शन होता है वो ज़्यादा एक दूसरे से ओवरलैप नहीं हो पाता है। कैसे, देखिए मान लीजिए कि आपके पास एक ये पी ऑर्बिटल इस तरीके से है, तो अगर इससे दूसरा कोई पी ऑर्बिटल यहाँ पे क्या होता है जॉइंट होता है, तो यहाँ पे खाली इतना ही हिस्सा जो है इससे जॉइंट हो पाया है। तो इस केस में ये कौन सा बॉन्ड बनाएगा, ये बनाएगा हमारा पाई बॉन्ड। ठीक है, तो आप लोग इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में जानेंगे कि किस तरीके से हमारा hybridisation स्टार्ट होता है। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो हम लोग स्टार्ट करेंगे hybridisation के बारे में। Thank you for watching the video.